वेल्कम टो माई यूट्यूब चैनल आई वोप आप सभी ठीक होंगे और गुड मॉर्निंग आप सबको तो आज जो मोसम बहुत ही ज्यादा खराब लग रहा है खराब के इतनी ज्यादा रात से बादल जो अगरज रहे हैं मेरे मुझे तो बड़ा ज्यादा डर लगता है ज इतने ज्यादा गर्ज रहे हैं तो आप भी कर लीजी तब ठीक है फ्रेंड्स अभी खा लेते हैं सभी खाना तो आप मेरी वीडियो के साथ बने रहे हैं तो मैं मिलतूं आप से थोड़ी देरवाद नीचे जा रहा है मेरा छोटा सा भाई है कोचिंग के लिए बाए कर बेश दीवत करांदा तो आप देख सकते हैं इसने बाए भी कैसा किया तो आप देख सकते हैं मुझ समझो है थोड़ा साफ क्या भी बार इस थोड़ी कम हुई है तो फ्रेंज यह जो शक्ष है यह मेरी मम्मी जो सुगाने सिर्फ नास्ता किया हुआ है और जो काम है फिल्कुर सोई का हुआ है जोड़के सिद्धे आं तो मूवी देख रहे हैं और क्या वलते हैं ना कुछ भी काम नहीं किया क्या काम? फेप्रट फीर लुमारी है नहीं आपने गैस साफ करें नहीं बरतन दोए पानी गर्म करा हुआ था हमने वह भी ठंडा हो किया जो भी मुझे दवारा करना पड़ रहा है वह भी मेरे को धोने पड़ने यह हमारी मम्मी यह पिल्कुल राणियों की तरह राज करते हैं मैंने और मम्मी ने कर लिये सारा काम घर का तो आज भी ठंड कम हो समय है तो हमने सुचे कि रोज रोज दाल चावल क्या अबनान तो आज हम बोती नो वात साग खा रहे हैं वह भी बिच्छ बूती का तो हम आपको दिखाएं कि क्यों वह कौन सा साग है तो आप मेरे वीडियो अचल रही है इनके ममी जी घुल दो हाए यह मेरी गोल मॉलो हमारा खेत है कोहरी हम आपको टाइम आने के तो यह जग इसको बूटी बोलते हैं प्राइन इसको अगर आप हाथ लगाओ गए न तो बहुत भी रहा लोगा तो यह जो अब मेरे मम्मी अब लगाने से खाती है मैंने भी बैग लाया पर अभी मैं यहां पर नहीं लूँगी आगे जाक के लूँगी तो फ्रेंज अभी मैं भी साग को तोड़ रही है तो आप मेरी वीडियो के साथ बने रही है तो फिर मैं आपसे थोड़ दिरवाद बात करते हूं तो फ्रेंज आप यहां तब यह देख सकते हैं ममी सोंग तो गाओ कुछ अगे देखिए फ्रेंज ममी ने तो साग काना भी बना दिया ममी ने अभी मुझे घर के लिए भेज दिया है और वह अभी उपर चले गए है पुराने घर जहां पर आए तो बस उनके पास चलेगे गप शक्ते मानने के लिए अब आएंगे एक दो घंटे वाद अभी तो बोलके मैं अभी आई तो अभी नहीं आएंगे बड़ी देर वाद आएंगे वो तो अब मैं चलती हूं घर अपने यह वो चीज लाई हूं तो आपको दिखाऊंगी तो फ्रेंस हम इसको पैब इसका नाम है मामा चोल तो हम स्कूल टाइम में भोजा दखाते थे जैसे स्कूल नहीं जाना तो यह सारे कट्टेगर के ले जाने तेखो इसकी शेप जो है मामा चोल की तरह लग रही ममी साग को चितर से जाड़ रहे हैं फिसके वाद इसको चुल्ले पे चड़ाएंगे इस टीटेश्टी रोटी और गर्म-गर्म साग जो बन के हो गया त्यार तो चलिए अब हम इनको खा लेते हैं तो आप से थोड़ी देर बाद मिलते हैं सब वीजों हम सबने खाना खा ल कर देना जो पसाग तो टते टाइम घुसोंगा आया था अगर आपको अच्छा लगवा थो प्लिस कमेंट भी कर देना बाइबाइबाइब आप